नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं इतिहास के पन्ने मेरी नज़र में। कुछ ही दिनों में हम लोग एक और साल को अलविदा कह देंगे और 2019 इतिहास का बस एक पन्ना बनकर रह जाएगा। इसके साथ 21वीं शताब्दी का दूसरा दशक भी हमारे अतीत का हिस्सा बन जाएगा। कैसे रहा ये दशक आपके लिए? आपने कितनी तरक्की की इन 10 सालों में और क्या कुछ से गुजर गए आप? कितनी मुश्किलों का सफलतापूर्वक सामना किया और कितनी मुसीबतों से लड़ते रहे? कितने ऐसे मौके आए जब आपको निराशा का सामना करना पड़ा? लेकिन पर्सनल बैलेंस शीट से हटकर अगर हम देश या राष्ट्र की बात करें तो इस दशक में क्या सबसे महत्वपूर्ण घटनाएं थी, क्या कुछ बदला और क्या वैसा का वैसा ही रह गया? इस बीतते हुए दशक की कॉमन नैरेटिव क्या रही? भविष्य के इतिहासकार जब 2010 से 2019 के 10 साल की घटनाओं का मूल्यांकन करेंगे तो किन इवेंट्स का उल्लेख करेंगे? हर दशक अगले 10 सालों के स्वरूप का संकेत देता है। अब आप 70 के दशक को ही देखिए। ये वो पीरियड था जब हिंदुस्तान में पहली बार केंद्र सरकार को जनता से चुनौती मिली थी। उसके बाद इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई, लेकिन 2 सालों के अंदर उन्होंने अपनी डेमोक्रेटिक क्रेडिबिलिटी को रीएस्टैब्लिश करने के लिए चुनाव कराए। 1977 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस हार तो गई, लेकिन दशक खत्म होते होते ये साबित हो गया कि भारत की जनता फिर से उन्हीं को चुनेंगे जो सरकार चला सकते हैं। देश दरअसल गठबंधन की राजनीति के लिए तैयार नहीं हुआ था और उसे एक मजबूत पोलराइजिंग फिगर की जरूरत थी। 1980s में इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में पूरी तरह से धर्म की एंट्री हुई और अंत तक क्लियर हो गया कि सांप्रदायिक ताकतों ने बहुत हद तक अपने आप को पॉलिटिकली क्रेडिबल बना लिया है। 1990s में कम्युनल पॉलिटिक्स ने अपनी जगह तो बना ली, लेकिन थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस था। वही विरोध के कारण 21वीं शताब्दी के पहले दशक में हमने सेकुलर पॉलिटिक्स का रीअसर्शन देखने को मिला।
अटल बिहारी वाजपेयी ने तो कहा ही था कि एनडीए की हार के पीछे गुजरात के 2002 के सांप्रदायिक दंगों का बहुत बड़ा हाथ था। इसके बाद 2008 तक लेफ्ट एंड डेमोक्रेटिक फोर्सेस का केंद्र पर बहुत इन्फ्लुएंस रहा। लेकिन दशक खत्म होते होते ये समझ में आ गया कि कम्युनल फोर्सेस का रिवाइवल हो रहा है। हर दशक में एक या दो ऐसे लोग होते हैं जो उस पीरियड के प्रमुख प्रोटैगनिस्ट माने जा सकते हैं। अगर हम 2000 से 2009 की बात ही करें तो हम शायद कह सकते हैं कि Sonia Gandhi उस दशक की सेंट्रल कैरेक्टर थीं। विदेश में पैदा होने के बावजूद किस तरह से वे पावर बिहाइंड द थ्रोन बन गईं। 1990s के दशक में एक तरफ तो वीपी सिंह का रोल प्रमुख था। उन्होंने सोशल जस्टिस की पॉलिटिक्स की नींव रख दी अपने मंडल कमीशन वाले फैसले से। वहीं दूसरे तरफ एक और प्रमुख कैरेक्टर कोई लिविंग या फिर हिस्टोरिकल फिगर नहीं, बल्कि एक लेजेंडरी पर्सनालिटी थे जो कुछ किताबों में, कहानियों में, कविताओं में और फिल्म या टेलीविजन सीरियल के मुख्य पात्र थे। वो थे भगवान श्री राम, जिनके नाम पर धर्म का प्रचार कम हुआ और नफरत की भावना ज्यादा फैलाई गई। तो इस बीतते हुए दशक के सेंट्रल इश्यूज क्या रहे? कौन रहा इस पीरियड का मुख्य किरदार? किस दिशा में हमारी राजनीति मुड़ रही है? और सबसे अहम बात, आम हिंदुस्तानियों के सोच में क्या कुछ बदलाव आया है? दुनिया के इतिहास में बहुत समय सबसे इन्फ्लुएंशियल व्यक्ति हीरो नहीं बल्कि एंटी हीरो हुए हैं। अब यूरोप या फिर जर्मनी को ही देखिए, 1940s के दशक में कौन था वो इंसान जिसका स्टैंप सिर्फ उस पीरियड पर ही नहीं बल्कि उसके मृत्यु के बाद बहुत सालों तक पूरे दुनिया में रहा। Hitler शाही तो हमारे पॉलिटिकल लेक्सिकन का हिस्सा है। कौन ऐसा इंसान है हिंदुस्तान में जिसने अगर कभी भी आंदोलन किया हो, चाहे सरकार के खिलाफ या फिर अपने ही कॉलेज के अथॉरिटीज के अगेंस्ट, ये नारा नहीं लगाया हो, Hitler शाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। लगभग 75 साल होने जा रहे हैं द्वितीय महायुद्ध के समाप्ति और एडोल्फ Hitler के मृत्यु के, लेकिन अब भी हर पॉलिटिकल इंसान अपने चारों तरफ उनकी परछाई ढूंढता रहता है।
इस बीतते हुए दशक की शुरुआत भारत में काफी प्रॉमिसिंग थी। कुछ ही महीने पहले लोकसभा के चुनाव में यूपीए कंफर्टेबली री इलेक्ट होके आई थी। 1991 के लोकसभा चुनाव के बाद 2009 का इलेक्शन पहला था जिसमें किसी पार्टी ने 200 से ज्यादा सीटें हासिल की। ऐसा लगने लगा था कि जिस कंपल्शंस ऑफ कोalition पॉलिटिक्स का जिक्र Manmohan Singh ने अपने पहले टर्म में किया था, अब उनको मजबूर नहीं करेगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, चाहे उनके लिमिटेशंस की वजह से या फिर लैक ऑफ पॉलिटिकल will के कारण एक के बाद एक करप्शन स्कैम्स सामने आने लगे। यह वो पीरियड था जब दुनिया में बहुत से सोशल और पॉलिटिकल रेवोल्यूशंस आम जनता के इनिशिएटिव पर शुरू हो रहे थे और कई देशों में सरकारों को हिलाकर रख दिए। Tunisia, Egypt, Libya, Syria, Yemen और बहरीन में लगातार सरकारी विरोधी आंदोलन शुरू हो गए और इनको रेफरेंस के लिए अरब स्प्रिंग कहा जाने लगा। उसे देख भारत के नागरिकों को भी लगा कि वही टेक्निक्स का इस्तेमाल करके हिंदुस्तान में भी सरकार विरोधी Anti-Corruption movement का स्कोप है। बहुत स्पॉन्टेनियसली 2011 और 12 में इस आंदोलन ने जोर पकड़ा और Anna Hazare के नेतृत्व में इस आंदोलन ने गवर्नमेंट को लोकपाल का इंस्टीट्यूशन स्थापित करने के लिए प्रेशराइज किया। एक समय ऐसा आया कि लगने लगा कि सरकार अपने घुटने टेक देगी और एनार्की फैल जाएगी पूरे देश में, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। मूवमेंट अपने आप इम्प्लोड कर गया। Baba Ramdev जैसे पॉलिटिकल वेस्टेड इंटरेस्ट ग्रुप्स जो इस आंदोलन को इन्फिल्ट्रेट कर चुके थे, एक्सपोज हो गए। लेकिन इन लोगों ने अपने साथ करप्शन के इस मुहिम को भी डिस्क्रेडिट कर दिया। इसके बावजूद इस Anti-Corruption movement के बहुत पॉजिटिव्स थे। पहली बात तो ये थी कि इस आंदोलन को जितना सपोर्ट मिला उससे साबित हो गया कि भारत की युवा पीढ़ी पूरे तरह से न्यू लिबरल इंडिया में मटेरियलिस्टिक कल्चर का शिकार नहीं हुई थी। उनमें अभी भी उन्माद या जोश बाकी था, कुछ बदलने की भावना, कुछ मांगने की इच्छा थी। एंटी करप्शन आंदोलन में हिस्सा लेकर युवाओं ने साबित कर दिया कि वे अभी भी विश्वास रखते थे कि अगर कोई चाहे तो आसमान में भी सुराख हो सकता है, बस एक पत्थर तो तबीयत से उछालने की देरी है। हिम्मत उनको देखकर बढ़ती है जिन्होंने हमारे पहले सत्ता को थोड़ा बहुत ही सही लेकिन हिलाया हो।
दिसंबर 2012 में दिल्ली में एक युवती की भयानक तरीके से बलात्कार और मर्डर हुआ। उस घटना के रिएक्शन को देखकर ऐसा लगने लगा कि भारत में युवा अब भी बेहद पॉलिटिकली अवेयर और सेंसिटाइज्ड हैं। सरकार फिर से मजबूर हुई। कानून में जो अमेंडमेंट हुआ, उसके फायदे या नुकसान पर बहस हम कभी और करेंगे, लेकिन इस घटना से साबित हुआ कि स्पॉन्टेनियस प्रोटेस्ट का कितना पावर होता है। विरोध व्यक्त करने के लिए किसी राजनीतिक दल की आवश्यकता नहीं होती हमेशा। इन दोनों आंदोलनों ने एक और रियलिटी को उभारा, वो था सोशल मीडिया के पावर का इमरजेंस। इस बीतते हुए दशक के शुरुआत से ही ये क्लियर हो गया था कि सोशल मीडिया एक बहुत महत्वपूर्ण टूल बन गया है। इससे पॉलिटिकल कैंपेनिंग भी की जा सकती है और ओपोनेंट को विलीफाई या परेशान भी किया जा सकता है। समाज में जहर तो घोला ही जा सकता है। हमने रिपीटेडली देखा कैसे सांप्रदायिक दंगे और अटैक्स सोशल मीडिया में फॉल्स न्यूज़ पोस्ट करके भड़काए गए हैं। 2010 तक कई पॉलिटिकल नेता सोशल मीडिया का इस्तेमाल करने लगे थे। शीर्ष के नेताओं में नरेंद्र मोदी ने अर्ली लीड हासिल कर ली और देखते ही देखते उन्होंने अपना प्रेजेंस वाइडन कर लिया अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पर। ट्विटर, फेसबुक, ब्लॉग्स और प्रधानमंत्री बनने के बाद इंस्टाग्राम पर उनकी रिकॉर्ड फॉलोइंग होने लगी। उनके फॉलोअर्स के ऑथेंटिसिटी पर कंट्रोवर्सी भी हुई, लेकिन तब तक उनका इंटरनेट प्रेजेंस बहुत विशाल हो गया था। प्रधानमंत्री बनने के बाद से उन्होंने रेडियो पर अपना टॉक शो भी शुरू कर दिया। मन की बात का प्रचार बाकी प्लेटफॉर्म्स और मीडिया में भी होने लगा। प्रयास सिंपल था, जनता के साथ एक डायरेक्ट पॉलिटिकल कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश करना। मोदी का कहना था कि मेन स्ट्रीम मीडिया, खास तौर से अंग्रेजी मीडिया, उनके खिलाफ था, तो उन्होंने विक्टिमहुड का कार्ड एक बार फिर से खेला और अपने रेडियो प्रोग्राम के सरकारी खर्चे पर खूब प्रचार किया। यूथ पावर और स्पॉन्टेनियस प्रोटेस्ट का इमरजेंस और साथ ही सोशल मीडिया का हिंदुस्तानी पॉलिटिकल थिएटर में एंट्री के अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड इस दशक में देखने को मिला। ये था इस बीतते हुए दशक में समाज में हिंदुत्व की धारणा और मोदी का बढ़ता हुआ सपोर्ट। 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद 30 साल में पहली बार सिंगल पार्टी मेजॉरिटी वाली सरकार बनी। देश के इलेक्टोरल हिस्ट्री में ये एक वाटरशेड था।
जनता को एक बार फिर से स्ट्रॉन्ग सेंट्रलाइजिंग लीडर की जरूरत महसूस हुई, लेकिन फिर डाउट्स भी थे। क्या 2014 के नतीजे स्ट्रे फिनोमिनन था या फिर एक काल का अंत कि कोalition एरा अब हमारे इतिहास के पन्नों का बस हिस्सा है। 2019 के चुनाव ने साबित कर दिया कि जनता को अभी भी उनके लाइवलीहुड कंसर्न से गुमराह कर, राष्ट्रवादी सेंटिमेंट से मोटिवेट करके उनके वोटिंग चॉइस को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। ये सोच इसलिए आई क्योंकि 2014 के बाद कई घटनाओं ने साबित किया कि समाज में हिंदुत्व आइडियोलॉजी के सपोर्ट में इजाफा हुआ है। मई के महीने के बाद एक के बाद एक हिंदुत्व के गेन्स को भी समर्थन मिला है। Kashmir, तीन तलाक और Ram Mandir के मुद्दों पर जनता ने डेवलपमेंट्स को welcome किया है। लेकिन दशक खत्म होते होते नागरिकता के कानून में संशोधन पर विरोध को देखकर ऐसा लगता है कि कहानी अभी भी बाकी है। क्या अगला दशक पॉलिटिकल कंटेस्टेशंस का होगा या एक सबमिसिव सोसाइटी का? क्या मेजॉरिटेरियनिज्म की भावना बढ़ती जाएगी और हिंदुत्व की राजनीति और जोर पकड़ेगा? क्या समाज में एक्सक्लूजन नया नॉर्मल बन जाएगा? मैं इतिहास की बातें आपके सामने लाता हूं, आपके हाथों में भविष्य की दिशा है। मेरे पास अतीत का विश्लेषण है, आपकी सोच आने वाले जनरेशन्स का टेम्पलेट होगा। नमस्कार।